नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास 7 की हिंदी की किताब Baal Mahabharat कथा का chapter 2 devvrat. गंगा एक सुंदर युवती का रूप धारण किए नदी के तट पर खड़ी थी। उसके सौंदर्य और नवयौवन ने राजा शांतनु को मोह लिया था। युवती कहते हैं युवा स्त्री को, तो गंगा एक युवा स्त्री का रूप धारण किए, रूप बदलकर, रूप बनाकर नदी के किनारे, तट को किनारा कहते हैं, खड़ी थी। उसके सौंदर्य ने, उसकी सुंदरता ने और नवयौवन ने, नई जवानी को नवयौवन कहते हैं, राजा शांतनु को मोह लिया था, अट्रैक्ट कर लिया था। गंगा बोली, राजन आपकी पत्नी होना मुझे स्वीकार है, पर इससे पहले आपको मेरी शर्तें माननी होंगी, क्या आप मानेंगे? राजा ने कहा, अवश्य। राजा शांतनु ने गंगा की सारी शर्तें मान ली और वचन दिया कि वह उसका पूर्ण रूप से पालन करेंगे। समय पाकर गंगा से शांतनु के कई तेजस्वी पुत्र हुए, परंतु गंगा ने उनको जीने नहीं दिया। बच्चे के पैदा होते ही वह उसे नदी की बहती हुई धारा में फेंक देती थी और फिर हंसती मुस्कुराती राजा शांतनु के महल में आ जाती थी। अज्ञात सुंदरी के इस व्यवहार से राजा शांतनु चकित रह जाते। अज्ञात सुंदरी मतलब ऐसी सुंदरी जिसके बारे में राजा नहीं जानते थे। उनके आश्चर्य और क्षोभ का परावार न रहता। क्षोभ कहते हैं दुख को और परावार कहते हैं सीमा को। तो जब गंगा अपने पुत्रों को नदी में बहा आती थी तो राजा शांतनु काफी आश्चर्यचकित होते थे और उनके दुख की सीमा नहीं रहती थी। शांतनु वचन दे चुके थे, इस कारण मन मसोस कर रह जाते थे। मन मसोस कर मतलब मन मरोड़ कर, मन को समेट कर राजा शांतनु रह जाते थे, क्योंकि गंगा को वचन दे चुके थे कि कुछ नहीं कहेंगे। 7 बच्चों को गंगा ने इसी भांति नदी की धारा में बहा दिया। 8वां बच्चा पैदा हुआ, गंगा उसे भी लेकर नदी की तरफ जाने लगी तो शांतनु से न रहा गया, बोले, माँ होकर अपने नादान बच्चों को अकारण ही क्यों मार दिया? अकारण कहते हैं बिना कारण के। तो राजा शांतनु ने पूछा कि तुम माँ होकर अपने बच्चों को बिना कारण के क्यों मार देती हो? यह घृणित व्यवहार तुम्हें शोभा नहीं देता। घृणित कहते हैं घृणा करने लायक, ऐसा व्यवहार जिसको हेट किया जाए, और शोभा नहीं देता मतलब अच्छा नहीं लगता। राजा शांतनु ने कहा कि ऐसा व्यवहार, ऐसा निंदा करने लायक व्यवहार तुम्हें अच्छा नहीं लगता, शोभा नहीं देता। राजा की बात सुनकर गंगा मन ही मन मुस्कुराई, परंतु क्रोध का अभिनय करती हुई बोली, राजन क्या आप अपना वचन भूल गए हैं? मालूम होता है कि आपको पुत्र से ही मतलब है, मुझसे नहीं। अभिनय कहते हैं एक्टिंग को। राजा की बात सुनकर गंगा मन ही मन मुस्कुराई, पर एक्टिंग करती हुई बोली कि हे राजा, लगता है आप अपना वचन भूल गए हैं। ऐसा लगता है कि आपको केवल पुत्र से ही मतलब है, केवल अपने बच्चों से मतलब है, मुझसे कोई मतलब नहीं। आपको मेरी क्या परवाह, मेरी कोई फिक्र नहीं है। ठीक है, पर शर्त के अनुसार अब मैं नहीं ठहर सकती।
अब मैं नहीं रुक सकती। हाँ, आपके इस पुत्र को मैं नदी में नहीं फेंकूंगी। इस अंतिम बालक को मैं कुछ दिन पालूंगी और फिर पुरस्कार के रूप में आपको सौंप दूंगी, आपके हवाले कर दूंगी। यह कहकर गंगा बच्चे को साथ लेकर चली गई। यही बच्चा आगे चलकर भीष्म पितामह के नाम से विख्यात हुआ, भीष्म पितामह के नाम से फेमस हुआ। गंगा के चले जाने से राजा शांतनु का मन विरक्त हो गया। आसक्त का उल्टा होता है विरक्त। उनका मन अब किसी चीज में नहीं लगने लगा। उन्होंने भोग विलास से जी हटा लिया और राजकाज में मन लगाने लगे। उन्होंने अपने ऐश और आराम त्याग दिए और राज्य के काम में मन लगाने लगे। एक दिन राजा शिकार खेलते खेलते गंगा के तट पर चले गए और देखा किनारे पर खड़ा एक सुंदर और गठीला युवक गंगा की बहती हुई धारा पर बाण चला रहा था। गठीला कहते हैं मजबूत को। एक तगड़ा युवक गंगा की धारा पर बाण चला रहा था, ऐसा राजा ने देखा। बाणों की बौछार से गंगा की प्रचंड धारा एकदम रुकी हुई थी। प्रचंड धारा मतलब बहुत तेज बहती हुई धारा, बहुत बड़ी पानी की धार बाणों की वर्षा से रुकी हुई थी। यह दृश्य देखकर शांतनु दंग रह गए। दृश्य कहते हैं सीन को, और दंग रह जाना मतलब आश्चर्यचकित रह जाना। इतने में ही राजा के सामने स्वयं गंगा आकर उपस्थित हो गई। गंगा ने युवक को अपने पास बुलाया और राजा से बोली, राजन, पहचाना मुझे और इस युवक को? यही आपका और मेरा आठवां पुत्र devvrat है। महर्षि वशिष्ठ ने इसे शिक्षा दी है। शास्त्र ज्ञान में शुक्राचार्य और रणकौशल में परशुराम ही इसका मुकाबला कर सकते हैं। शास्त्र ज्ञान कहते हैं शास्त्रों के ज्ञान को, वेद पुराणों के ज्ञान को। तो इस युवक का मुकाबला शास्त्र ज्ञान में शुक्राचार्य ही कर सकते हैं। शुक्राचार्य राक्षसों के गुरु थे, काफी ज्ञानवान थे। और रणकौशल कहते हैं युद्ध करने की कला को, लड़ाई करने के कौशल को। तो इसमें परशुराम ही इसका मुकाबला कर सकते हैं। भगवान परशुराम शिव के अंशावतार माने जाते हैं, सारे शस्त्र ज्ञान उन्हीं से आते हैं, ऐसा माना जाता है। तो भीष्म का मुकाबला शास्त्र ज्ञान में शुक्राचार्य और रणकौशल में परशुराम ही कर सकते हैं, ऐसा गंगा ने कहा। यह जितना कुशल योद्धा है उतना ही चतुर राजनीतिज्ञ भी है। जो राजनीति का ज्ञान रखता हो उसे राजनीतिज्ञ कहते हैं। तो गंगा ने कहा कि भीष्म जितने कुशल योद्धा हैं उतने ही चतुर राजनीतिज्ञ भी हैं। आपका पुत्र मैं आपको सौंप रही हूँ, अब ले जाइए इसे अपने साथ। गंगा ने devvrat का माथा चूमा और आशीर्वाद देकर राजा के साथ उसे विदा किया। मुझे उम्मीद है आपको ये पाठ समझ आया होगा। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।